Welcome to OnlyIAS। स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2021 में। Geography के current affairs के रिवीजन का ये हमारा चौथा लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम December महीने की Geography के current affairs को रिवाइज करेंगे। इस पूरे सेशन की जो पीडीएफ है वो आपको OnlyIAS की वेबसाइट पर अवेलेबल मिलेगी। उसके लिए आपको वेबसाइट के डाउनलोड सेक्शन में जाना होगा। किसी भी अदर पीडीएफ को अवेल करने के लिए आपको OnlyIAS के टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना होता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। इस सेशन का first important article
Chillai Kalan. Chillai Kalan ये देखिए 40 दिनों का एक इंटेंस विंटर पीरियड होता है, मतलब हर साल सर्दियों में कश्मीर वैली में एक ऐसा समय आता है जब सर्दी बहुत ज़्यादा हो जाती है, सब जीरो टेम्परेचर हो जाता है, मतलब टेम्परेचर माइनस में चला जाता है, जीरो से नीचे। तो इस पूरे पीरियड को, जो 40 दिनों का ये पीरियड होता है, इसे Chillai Kalan कहा जाता है। ये जो पीरियड है वो स्टार्ट होता है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ December से और थर्टी फर्स्ट जनवरी तक अगले साल के ये रहता है, मतलब थर्टी फर्स्ट जनवरी 2021 तक ये Chillai Kalan चलेगा। Chillai Kalan के बाद आता है चिल्लई खुर्द। चिल्लई खुर्द को मतलब इसका मतलब होता है छोटा स्मॉल कोल्ड। ये उसके आगे के 20 दिन का पीरियड होता है, जनवरी 31 से 19 फरवरी तक। उसके बाद आता है चिल्लई बच्चा, मतलब बेबी कोल्ड। ये 10 दिन का टाइम पीरियड होता है, फरवरी 20 से मार्च 2 तक। इस पूरे पीरियड को क्लासीफाई किया गया है विद the name, सर्दी जैसे जैसे कम होती जाती है वैसे ही। तो Chillai Kalan intense winter period है, जहां पर टेम्परेचर सब जीरो हो जाता है, स्नोफॉल होती है, वाटर बॉडीज जैसे कि डल लेक ये सब बिल्कुल जम जाते हैं और हाईवेज को भी एक्सेस करना मुश्किल होता है। अगला आर्टिकल Kileuea Volcano के बारे में है। Kileuea Volcano जो है वो हवाई का जो एक बिग आइलैंड है वहां पर अभी हाल ही में इरप्ट हुआ है। यूएस का जियोलॉजिकल सर्वे ऐसा कहता है। ये दुनिया का मोस्ट एक्टिव वॉल्केनो है, कंपैरेटिवली यंग भी है। लोकेशन आपको माउंट किलाऊ में मिलेगी इसकी। ये देखिए, ये लोकेशन है जहां इस मैप में इसे दिखाया गया है। ये हवाई है और इसके साउथ वाले हिस्से में यहाँ पर आपको ये मिलेगा। तो ये देखिए यहाँ पर इंडिया के कुछ वॉल्केनोज की जानकारी है। इसके बारे में तो बेसिक लोकेशन ही आप जानते रहिए, that will be enough. India के वॉल्केनोज में Barren Island, Andaman and Andaman island में आपको मिलेगा। ये इंडिया का ओनली एक्टिव वॉल्केनो है। नारकोंडम अंडमान में, बारातांग अंडमान में, डेक्कन ट्रैप महाराष्ट्र में, दिनोधर गुजरात में और धोसी हिल्स हरियाणा में। ये कुछ एग्जाम्पल हैं इंडिया में वॉल्केनोज के। Antarctica के बारे में है। अभी कम से कम 36 लोग जो चिलियन रिसर्च स्टेशन है, जो चिली का है, वहां पर Antarctica में कोरोना वायरस से इन्फेक्टेड पाए गए। ये पहला ऐसा इवेंट है जहां पर हमारे सदर्न मोस्ट कॉन्टिनेंट में ये वायरस पाया गया। Antarctica देखिए एक ऐसा रीजन है जहां पर नेटिव ह्यूमंस नहीं रहते। यहाँ पर जो 60 परमानेंट स्टेशंस हैं अलग अलग कंट्रीज के, वहाँ के जो साइंटिस्ट हैं, रिसर्चर्स हैं, केवल वही रहते हैं। ये अर्थ का सदर्न मोस्ट कॉन्टिनेंट है, ज्योग्राफिक सदर्न पोल भी है, और जो अंटार्कटिक रीजन है सदर्न हेमिस्फीयर का, वहां पर ये आपको मिलता है। देखिए इंडिया का जो अंटार्कटिक प्रोग्राम है वो मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के तहत National Centre for Antarctic and Ocean Research conduct करता है। इंडिया ने अंटार्कटिक ट्रीटी सिस्टम को अगस्त उन्नीस सौ तिरासी में अडॉप्ट किया था, जिसमें यह ऑब्जेक्टिव रखा गया है कि Antarctica जो है उसका इस्तेमाल केवल पीसफुल पर्पसेस से किया जाएगा। वहां पर कोई मिलिट्री स्टेशन नहीं बनाएगा, कोई एक्सपेरिमेंट्स नहीं करेगा जो कि मिलिट्री से एसोसिएटेड हो। इंडिया के देखिए तीन रिसर्च स्टेशंस बनाए गए हैं अभी तक Antarctica में, जिनमें से एक अब फंक्शनल नहीं है, बाकी के दो फंक्शनल हैं। पहला था दक्षिण गंगोत्री, ये पहला इंडिया का साइंटिफिक रिसर्च स्टेशन था जो Antarctica में बनाया गया। ये बाद में काफी कमजोर हो गया, 1990 के दौरान तो ये बर्फ के नीचे दब भी गया था। अभी राइट now इसे केवल सप्लाई बेस के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है, पूरी तरीके से अब इसका इस्तेमाल रिसर्च पर्पज से नहीं किया जाता। दूसरा है मैत्री, ये सेकंड परमानेंट रिसर्च स्टेशन था जो 1989 में बनाया गया, अभी ये फंक्शनल है। ये देखिए जो रॉकी माउंटेनस रीजन है, स्किर स्किरमैकर ओएसिस का जो इलाका है, स्किरमैकर ओएसिस जो है वो लगभग 25 किलोमीटर का ऐसा एरिया है जहां पर बर्फ नहीं है। ओएसिस का वहां पर कई सारी फ्रेश वाटर लेक्स हैं। इनफैक्ट इस जो हमारा मैत्री स्टेशन है उसके पास आसपास इंडिया ने खुद भी एक फ्रेश वाटर लेक बनाया हुआ है जिसका नाम लेक प्रियदर्शिनी है, तो हम उसका इस्तेमाल वहां से करते हैं। ये जो तीसरा हमारा रिसर्च स्टेशन है that is latest, ये 2012 में कंप्लीट किया गया, that is भारती। ये रिसर्चर्स को सेफ्टी प्रोवाइड करवाता है हार्श वेदर के बावजूद। ये मैत्री से 3000 किलोमीटर ईस्ट में सिचुएटेड है। एक सागर निधि हमारा आइस क्लास वेसल भी है जो कि 40 सेंटीमीटर की बर्फ को काट कर ट्रेवल कर सकता है बर्फ वाले एरिया में। 2008 में इसे कमीशन किया गया था रिसर्च के लिए। तो ये सारी बातें हमने Antarctica और इंडिया के अंटार्कटिक रिसर्च के बारे में बात करी। यहां पर देखिए Goa based National Centre for Polar and Ocean Research NCPOR है, एनसीपीओआर है, जो कि नोडल एजेंसी है। जो भी इंडिया के साइंटिफिक एक्सपीडिशंस Antarctica में होते हैं या आर्कटिक में होते हैं, वो यही बॉडी, यही इंस्टीट्यूशन देखता है। अगर हम बात अंटार्कटिक ट्रीटी सिस्टम के बारे में करें, जिस पर अभी हम बात कर रहे थे कि इंडिया ने इसको साइन किया था, इसे देखिए ये रेगुलर International Relations जो Antarctica में हो रहे हैं उसको मैनेज करने के लिए है, ताकि उस कॉन्टिनेंट का इस्तेमाल पीसफुल पर्पसेस से ही हो, मिलिट्री पर्पस से ना हो या उसे कोई एक्सप्लॉइट ना करे। इसका हेडक्वार्टर अर्जेंटीना के ब्यूनस आयर्स में है। ये ट्रीटी 1961 में इन्फोर्स हुई और 53 इसकी पार्टीज हैं। हमारा अगला आर्टिकल आइसबर्ग A68a के बारे में है। एक जाइंट अंटार्कटिक आइसबर्ग है, मतलब ग्लेशियर का टुकड़ा है जिसे नाम दिया गया है A68a। ये कॉज ऑफ कंसर्न बना हुआ है एक छोटे से आइलैंड के लिए जिसका नाम है साउथ जॉर्जिया आइलैंड। आप इसकी लोकेशन देखेंगे तो देखिए Antarctica के बिल्कुल नॉर्थ में आपको ये मिलेगा। ये जो एरिया आप देख रहे हैं ये साउथ अमेरिका का बिल्कुल सदर्न पार्ट है, बिल्कुल पिन पार्ट है। यहाँ पर एक सकरा एरिया बचता है साउथ अमेरिका और Antarctica के नॉर्थ हिस्से में। यहाँ जो लार्सेन सी आइसबर्ग है उसी का टूटा हुआ ये एक हिस्सा है आइसबर्ग A68a। 2017 में ये टूट के अलग हो गया था। ये धीमे धीमे नॉर्थ की ओर आगे बढ़ रहा है। यहाँ पर साउथ जॉर्जिया एक आइलैंड है जो कि ब्रिटेन से संबंध रखता है, यूके से संबंध रखता है, ठीक है, ये उन्हीं का है। अब ये अगर उसकी ओर बढ़ रहा है तो डेफिनेटली कॉज ऑफ कंसर्न है। इसका एरिया 5800 स्क्वायर किलोमीटर का है। ओशन करेंट्स के साथ अब ये साउथ अटलांटिक ओशन में फ्लोट कर रहा है और साउथ जॉर्जिया की ओर जा रहा है। डर इस बात का है कि ये, अब देखिए आइसबर्ग है, ऐसा नहीं है कि अचानक से बिल्कुल स्पीड में जाएगा और आइलैंड को उड़ा देगा, ऐसा नहीं होगा। धीमे धीमे फ्लो कर रहा है, बट होगा ये कि वो आइलैंड के पास जाके रुक जाएगा और जब वहां जाके ये रुक जाएगा तो लगभग इसे गलने में 10 सालों का समय लग जाएगा। इससे वहां का जो फ्लोरा और फौना है उसे काफी नुकसान होगा। यूएस नेशनल आइस सेंटर ने अभी इस आइसबर्ग से दो नए जो आइसबर्ग अलग हुए हैं उनको भी नेम किया है, A68E और A68F। इसकी लोकेशन देखेंगे साउथ जॉर्जिया की तो ये आपको सदर्न अटलांटिक ओशन में मिलेगा। ब्रिटिश ओवरसीज टेरिटरी है, लोकेशन मैप में यहाँ पर दिखाया गया है। ये Antarctica है और ये साउथ अमेरिका का बिल्कुल सदर्न पार्ट। जो हमारा अगला आर्टिकल है वो Sea of Galilee के बारे में है। Sea of Galilee अभी थोड़ा उसमें जो पानी है वो बढ़ गया है, स्वेल कर गया है इजरायली मीडिया की रिपोर्ट्स के मुताबिक। लोकेशन देखिए, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। ये है इसराइल। इसराइल में ये लोकेशन Sea of Galilee की है। ये जो ब्लू कलर की लाइन आपको दिख रही है ये जॉर्डन रिवर है। ये नॉर्थ से आते हुए यहाँ पर इस Sea of Galilee में एंटर करती है और फिर दूसरी ओर निकल जाती है और निकल के फिर आके डेड सी में खत्म हो जाती है। अब यहाँ पर ये जो एरिया है ये गोलान हाइट्स का है, ये गोलान हाइट्स से जुड़ता है। गोलान हाइट्स का ये हिस्सा सीरिया से इजराइल को जब सिक्स डे वॉर हुआ था 1967 में, उस दौरान मिल गया था। तो अभी गोलान हाइट्स का ये एरिया इजराइल एडमिनिस्टर करता है। यूएसए ने अभी कुछ समय पहले इसे रिकॉग्नाइज भी कर लिया कि इजराइल का पार्ट है। हालांकि जो यूनाइटेड नेशंस है वो अभी भी इस बात को एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी के रूप में इस पूरे एरिया को देखता है।
ये जो लेक है वो आपको नदर्न इसराइल में मिलेगी, जो गोलान हाइट्स का रीजन है वहां पर और जो गैली रीजन है उसके बीच में। वैसे यहाँ पे जो पानी है वो अंडरग्राउंड स्प्रिंग से आता है, लेकिन एक जो बड़ा सोर्स है पानी का वो जॉर्डन रिवर है। इस लेक को लेक टिब्रियास या फिर किनेरेट के नाम से भी जाना जाता है। ये इसराइल की सबसे बड़ी फ्रेश वाटर बॉडी है। वैसे इस फ्रेश वाटर का वो इस्तेमाल तो नहीं करते, लेकिन इसमें पानी जितना होता है इस बात से अंदाजा लगता है कि पानी का लेवल कितना बढ़िया है। देखिए 2018 से सूखे की वजह से इसमें पानी कम था, लेकिन अभी जो इसका लेवल है वो एक मीटर तक बढ़ गया है, जो कि अच्छी बात है। अगला आर्टिकल Digital Ocean के बारे में है। मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस ने अभी हाल ही में एक वेब बेस्ड एप्लीकेशन को इनॉग्रेट किया with the name Digital Ocean. इसे डेवलप किया गया है इनकॉइस के द्वारा। इनकॉइस का फुल फॉर्म क्या है? इनकॉइस का फुल फॉर्म है Indian National Centre for Ocean Information Services. अब ये है क्या, Digital Ocean क्या है? Digital Ocean एक प्रकार का डिजिटल प्लेटफॉर्म है, जैसा कि नाम से भी स्पष्ट है। अब ये डिजिटल प्लेटफॉर्म है किस चीज के लिए? यहां पर देखिए जो ओशन डेटा है, ओशन से रिलेटेड जो भी डेटा हमारे पास होगा उसको हम प्रॉपर तरीके से सिस्टमेटिकली मैनेज करेंगे इस वेब बेस्ड प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करके। इसके जरिए जो भी मरीन डाटा हमारे पास होगा उसका इस्तेमाल हम प्रेडिक्शन के लिए कर सकते हैं। कोई सुनामी आने वाली है या कोई हलचल समंदर में दिख रही है तो उस डेटा को हम प्रॉपर तरीके से एनालाइज कर सकते हैं। क्या फीचर्स रहेंगे इस एप्लीकेशन में या इस प्लेटफॉर्म में? सेट ऑफ एप्लीकेशंस इसमें रहेंगे जिनमें प्रॉपर तरीके से जो भी ओशनोग्राफिक डेटा है, हेट्रोजीनियस का मतलब जो मिलता जुलता है, उसे हम अरेंज कर लेंगे, ऑर्गेनाइज कर लेंगे ताकि अच्छी तरीके से हम उसका इस्तेमाल कर सकें। ये वन स्टॉप सोल्यूशन की तरह काम करेगा। जैसे रिसर्चर्स होते हैं, कई सारे एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस होते हैं, उन्हें ओशन डेटा की रिक्वायरमेंट होती है, तो वो इस प्लेटफॉर्म से जाके इस डेटा को गैदर कर सकते हैं। स्ट्रेटेजिक यूजर्स, एकेडमिक कम्युनिटी, जो मैरीटाइम इंडस्ट्रीज हैं, पॉलिसी मेकर्स हैं, पब्लिक, वो इस डेटा को वहां से जाके गैदर कर सकते हैं और उसका जो भी इस्तेमाल रिस्पेक्टिव पर्पज से होना है वहां हो सकता है। यहां पर देखिए इसका कोर ऑब्जेक्टिव तो ये है कि हम सस्टेनेबल मैनेजमेंट करें जो भी हमारे ओशियंस हैं, उसके लिए हमारे पास प्रॉपर इंफॉर्मेशन हो ताकि हम ब्लू Economy का जो इनिशिएटिव है उस पर भी काम कर सकें, जो मरीन Economy है हम उसे प्रमोट कर सकें। ये इंडिया का जो डिजिटल इंडिया का प्रोग्राम है उसमें भी कंट्रीब्यूट करेगा और हम उम्मीद करते हैं कि जो ओशनोग्राफिक डेटा हमारे पास आएगा उसकी मदद से हम ओशंस के बारे में और बेहतर समझ विकसित करेंगे और उस संबंध में सही तरीके से प्रयास भी कर पाएंगे। अब बात करते हैं इनकॉइस के बारे में, जिन्होंने इस डिजिटल प्लेटफॉर्म को बनाया है। ये एक ऑटोनॉमस ऑर्गेनाइजेशन है, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस के तहत काम करते हैं, हैदराबाद में लोकेटेड है, 1999 में स्टैब्लिश किए गए थे। ये अर्थ सिस्टम साइंस ऑर्गेनाइजेशन की एक यूनिट भी है। इनका मैंडेट क्या है? इनका मैंडेट ये है कि हमें जानकारी दें किस प्रकार की इंफॉर्मेशन जो कि ओशन से रिलेटेड है। एडवाइजरी सर्विसेज भी कई बार हमें देते हैं कि हमें क्या क्या करना है ओशन से रिलेटेड, ताकि हम ओशंस के बारे में अच्छा ऑब्जर्वेशन रखें, लगातार इंप्रूवमेंट करते रहें, अच्छी पॉलिसीज बनाएं ताकि ओशंस को हम बेहतर बना सकें। जो हमारा अगला आर्टिकल है वो Bhashan Char Island के बारे में है। अभी हाल ही में बांग्लादेश ने 1600 रोहिंग्यास रिफ्यूजीज को जो भासन चार लो लाइंग आइलैंड है वहां पर ट्रांसपोर्ट किया। उन्होंने प्लान ये बना रखा है जो कि काफी कंट्रोवर्शियल है कि वो एक लाख लोगों को ट्रांसपोर्ट करेंगे आइलैंड्स पर। अब यहां पर भाषण चार आइलैंड पर 1600 लोगों को ट्रांसपोर्ट कर दिया गया। बहुत सारी दिक्कतें हैं, कंट्रोवर्शियल क्यों है? इस आइलैंड को चार पिया नाम से भी जाना जाता है। इसकी लोकेशन आप मैप में यहां पर देख सकते हैं। अब देखिए ये हिमालयन सिल्ट से बना है, 2006 में ही ये समंदर के बाहर उभर के आया है। दिक्कत यह है कि जून से सितंबर के महीने में तो पानी में डूब जाता है जब मानसून सीजन आता है, और कोई फ्लड फेंसेस भी नहीं है जो पानी को यहां भरने से रोक सकती हो। ऐसी स्थिति में अगर वहां पर किसी को ट्रांसपोर्ट किया जा रहा है तो डेफिनेटली हम उसकी लाइफ को बहुत ही माइजरी में डाल रहे हैं, जबकि ऐसा किया जा रहा है। जून 2015 में बांग्लादेश की सरकार ने यह बोला कि वो रोहिंग्यास, जो रोहिंग्या रिफ्यूजीज हैं, उनको रीसेटल करेंगे। अब देखिए जो रोहिंग्याज हैं वो म्यांमार में काफी परसिक्यूटेड हैं और इसी वजह से वो भागकर पड़ोसी देशों में आ रहे हैं, इंक्लूडिंग बांग्लादेश। अब उन्हें रिलोकेट करने का जो प्लान बांग्लादेश बना रहा है ये कई सारे पर्सपेक्टिव से इनह्यूमन लगता है। अब उनका ये जो पूरा प्रोग्राम था उसे उन्होंने आश्रयन प्रोजेक्ट कहा था, जिसमें वो उनको दूसरी जगहों पर रिलोकेट कर रहे हैं। यूएन रिफ्यूजी एजेंसी ने इसे लॉजिस्टिकली चैलेंजिंग बोला, क्योंकि ऐसा करना काफी मुश्किल है और इससे जो रोहिंग्याज हैं उनकी लाइफ काफी परेशानी भरी हो जाएगी। भाषणचार एक फ्लड प्रोन आइलैंड है, माफ करिए अगर अगर मैं इसे गलत प्रोनाउंशिएट कर रहा हूं तो। यहां पर बहुत ही फ्रिक्वेंटली फ्लड्स आते हैं और ये महज 20 साल पहले एग्जिस्टेंस में आया है। कंसर्न ये है कि आइलैंड फ्लड प्रोन है, फ्रिक्वेंट साइक्लोन्स यहां पर आते हैं, बहुत छोटा है, यहां पर रोहिंग्यास की बहुत ज्यादा पॉपुलेशन आ भी नहीं पाएगी और अगर ओवर क्राउडिंग की गई तो प्रॉब्लम्स और भी ज्यादा बढ़ जाएंगी। हमारा अगला आर्टिकल, चाइना ने अभी एक नए डैम को नॉट दे दी है, सहमति दे दी है, अप्रूवल दे दिया है ब्रह्मपुत्रा रिवर पर, उसके बारे में है। चाइनीज अथॉरिटी ने गो अहेड दे दिया है कि वो एक हाइड्रो पावर कंपनी को कि वो एक डाउन स्ट्रीम हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट बना सकते हैं एकदम निचले हिस्से पर, ब्रह्मपुत्रा नदी पर। ब्रह्मपुत्रा नदी पर जब भी कोई बांध बनाया जाता है तो इंडिया में जो उसका न केवल इंडिया में बल्कि बांग्लादेश में भी जो वाटर का फ्लो है वो प्रभावित होता है। अब चाइना ने ऑलरेडी चार प्रोजेक्ट्स पे काम शुरू कर रखा है हाइड्रो पावर के फील्ड में, जिसमें से एक तो उनका ऑपरेशनल भी हो गया है। 2015 में चाइना ने जो उनका पहला हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट था जांगमू का, उसे उन्होंने ऑपरेशनलाइज कर दिया था, जबकि बाकी के तीन अभी इन प्रोसेस हैं, that is डागू, जैक्सू और जियाका। ये अभी डेवलप हो रहे हैं। अपर या मिडिल रीचेस जो इस रिवर की हैं वहां पर इनकी लोकेशन को इस मैप में दिखाया गया है वन टू थ्री फोर के सीक्वेंस में। अब चौथे को उन्होंने अप्रूवल दे दिया है, मतलब जो पांचवा वाला है उसको अप्रूवल दे दिया है। ब्रह्मपुत्रा नदी देखिए, ये जो चेम्यांगडुंग ग्लेशियर है कैलाश रेंज में, वहां से ओरिजिनेट होती है 5150 मीटर की ऊंचाई पर। जहां से ओरिजिनेट होती है इसका ओरिजिन पॉइंट इंडस और सतलुज रिवर के इंडस पॉइंट जो ओरिजिन पॉइंट है उसके काफी नजदीक में है। जो इंडिया का अरुणाचल प्रदेश का सदिया टाउन है उसके पश्चिम में ये इंडिया में एंटर करती है। मरियम ला जो है वो ब्रह्मपुत्रा रिवर के सोर्स को मानसरोवर लोक से, लेक से, मानसरोवर लेक से अलग करता है। इसकी लेंथ 2900 किलोमीटर की है, काफी लंबी नदी है। कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज हैं दिबांग, लोहित, शियांग, बूरी, दिहिंग, तीस्ता और धनसिरी। यूपीएससी कई बार रिवर्स की ट्रिब्यूटरीज पर क्वेश्चन पूछ चुकी है, तो आप इसे एक बार देख कर ही जाएं। अगर एक क्वेश्चन भी आ गया तो कॉस्ट बेनिफिट निकल जाता है। पेरेनियल रिवर है, साल भर बहती है। बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स हैं because of various conditions जहां से ये फ्लो करती है। दो बार फ्लड्स आते हैं इस रिवर में, एक बार जब गर्मियों में हिमालय की बहुत सारी बर्फ पिघल जाती है तब, और दूसरा जब मानसून में खूब सारी बारिश हो जाती है तब। फ्लड्स जो हैं वो हाल फिलहाल में इंक्रीज भी हो रहे हैं क्लाइमेट चेंज की वजह से, क्योंकि पूरा फेनोमेना चेंज हो रहा है। काफी डायनेमिक रिवर है क्योंकि बहुत अनइवन लैंडस्केप से होकर गुजरती है, तो लैंडस्लाइड होती रहती है, बहुत सारी जियोलॉजिकल एक्टिविटीज भी होती रहती हैं। इस वजह से कई बार इसे अपना जो कोर्स है फ्लो करने का उसे चेंज करना पड़ता है। रिवर को आप इस मैप में देख सकते हैं, ये यहाँ से स्टार्ट होती है, तिब्बत में इसे सांगपो कहा जाता है, और इंडिया में जब ये एंटर करती है तो इनिशियली तो देखिए जो इसका नाम होता है वो आसाम वैली में दिहांग या शियोंग होता है। जब ये सदिया डिस्ट्रिक्ट के साउथ में आती है तब इसे ब्रह्मपुत्रा कहते हैं। बांग्लादेश में इसे जमुना कहा जाता है और जब ये गंगा से मिल जाती है तब इसका नाम पद्मा हो जाता है।
अगला आर्टिकल है वो एक साइक्लोन के बारे में है, साइक्लोनिक स्टॉर्म के बारे में है, बुरेवी। एक डिप्रेशन क्रिएट हुआ, डीप डिप्रेशन। पहले देखिए डिप्रेशन होता है, फिर डिप्रेशन गहरा हो जाता है और उसके बाद फिर धीमे धीमे साइक्लोन फ्रेम होने लगता है। तो एक डीप डिप्रेशन हमने बे ऑफ बंगाल में भी देखा था, जो शुरुआती दौर में 9 किलोमीटर प्रति आवर की स्पीड से धीमे धीमे बढ़ रहा था। उसके बाद वो इंटेंसिफाई होकर एक साइक्लोनिक स्टॉर्म बुरेवी में कन्वर्ट हो जाता है। जो आईएमडी है, इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट, उन्होंने अनाउंस किया कि ये जो बुरेवी साइक्लोन है, साइक्लोनिक स्टॉर्म है, यह भी बे ऑफ बंगाल में से गुजरता हुआ तमिलनाडु और केरला के एरियाज को अफेक्ट करेगा। लेकिन यह भी कहा गया कि जितना स्ट्रांग निवार था जो अभी आया था कुछ समय पहले, ये उतना तो स्ट्रांग नहीं रहेगा, इसका प्रभाव कंपैरेटिवली कम रहेगा, लेकिन रहेगा। जो साइक्लोन है वो श्रीलंका के कोस्ट को December 2 को क्रॉस करता है। तमिलनाडु और केरला में हैवी रेनफॉल के बारे में जानकारी दी गई है इस बुरेवी साइक्लोनिक स्टॉर्म को लेकर। तो आप जानते रहिए कि हाँ, इस प्रकार का एक स्टॉर्म है, साइक्लोनिक स्टॉर्म है, साइक्लोन है जो आया हुआ है। आखिरी आर्टिकल एस्वातिनी के बारे में है। हाल ही में एस्वातिनी के प्राइम मिनिस्टर की कोविड नाइन्टीन से पॉजिटिव होने की वजह से मौत हो गई।
ज्योग्राफिकल लोकेशन इंपॉर्टेंट है एस्वातिनी की। मैप में देखिए, ये है पूरा अफ्रीका। इसके साउथ में यहाँ पर आपको साउथ अफ्रीका मिलता है। साउथ अफ्रीका के बिल्कुल यहाँ पर आप देखेंगे ये मोजाम्बिक है और ये साउथ अफ्रीका है, इससे लगती हुई कंट्री है एस्वातिनी। यहाँ पर इसका नाम स्वाजीलैंड लिखा हुआ है। पहले एक्चुअली में इसका नाम स्वाजीलैंड ही था, 2018 में ऑफिशियली इसका नाम बदलकर एस्वातिनी रख दिया गया। अब यहाँ पर देखिए ये एक लैंडलॉक कंट्री है। अगर आप देखेंगे तो इस कंट्री का जो नॉर्थ ईस्ट का बॉर्डर है वो मोजाम्बिक से टच करता है और बाकी तीन ओर से ये साउथ अफ्रीका से घिरा हुआ है। 2018 में ऑफिशियली इसका नाम बदला गया था। यहाँ पर जो हमारा अगला आर्टिकल है that is Fordow fuel enrichment plant के बारे में। कॉन्टेक्स्ट ये है कि अभी सैटेलाइट इमेजेस के जरिए ये आइडेंटिफाई किया जा रहा है कि ईरान ने फिर से जो फोर्डो फ्यूल एनरिचमेंट प्लांट है वहां पर कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर दिया है। एक्चुअली में संभावना ये जताई जाती है कि वहां पर ईरान का एक अंडरग्राउंड न्यूक्लियर न्यूक्लियर फैसिलिटी है जहां पर वो यूरेनियम को एनरिच करता है ताकि उसका इस्तेमाल एक न्यूक्लियर वेपन के रूप में इस्तेमाल किया जा सके, न्यूक्लियर वेपन के तौर पे उसे यूज किया जा सके। अब देखिए यूएसए और ईरान के बीच में ईरान के एटॉमिक प्रोग्राम को लेकर अक्सर टेंशन बनी रहती है। ट्रंप ने जो एक समझौता ईरान और यूरोपियन पावर्स के बीच में हुआ था उसे भी कैंसिल कर दिया यूनिलैटरली। लोकेशन देखिए फोर्डो फ्यूल एनरिचमेंट प्लांट की, ये Iranian underground uranium enrichment enrichment facility है जो आपको ईरान की जो सिटी है कॉम उसके 20 मील नॉर्थ ईस्ट में मिलेगी। फोर्डो एक विलेज का नाम है। ये ईरान है, मैप में देखिए, और यहाँ पर ये लोकेशन ऑलमोस्ट दिखेगी। थोड़ा और बड़े मैप में देखना चाहें तो ये ईरान, पाकिस्तान से इसकी बाउंड्री है, अफगानिस्तान से है, इधर इराक से है और टर्की से है। यहाँ पर बाउंड्री तुर्कमेनिस्तान से भी दिखाई जा रही है। ये लोकेशन फोर्डो की यहाँ पर दिखाई जा रही है। ईरान जो है वो पब्लिकली इस बात को एक्नॉलेज नहीं करता कि वो ऐसा कोई भी कंस्ट्रक्शन कर रहा है। हालांकि 2009 में ये आइडेंटिफाई किया गया कि इस गांव में न्यूक्लियर एनरिचमेंट प्लांट लगाया गया है और यूरेनियम को एनरिच किया जा रहा है, तो काफ़ी ज़्यादा टेंशन हो गई थी यूरोपियन पावर्स और ईरान के बीच में। 2015 की डील के पहले ये एक ऐसा समय था जब विवाद, अस्थिरता बढ़ गई थी। अब देखिए इस बिल्डिंग का पर्पस क्या है ये तो अनक्लियर है, क्योंकि ईरान तो कभी एक्सेप्ट नहीं करेगा कि वो वहां पर न्यूक्लियर वेपन्स बनाने की तैयारी कर रहा है। लेकिन जिस तरीके से डोनाल्ड ट्रंप ने यूनिलैटरली जो ट्रीटी थी, जो एक समझौता हुआ था उसे कैंसिल कर दिया, उसके बाद से ईरान काफ़ी तल्ख है यूरोपियन पावर्स को लेकर, क्योंकि उन्होंने खुलकर ईरान के लिए स्टैंड भी नहीं लिया बाकी जो यूरोपियन पावर्स थी। अब यूएस प्रेसिडेंट जो बिडेन सत्ता में आएंगे जनवरी में, उसके पहले जब ट्रंप का बिल्कुल आखिरी का समय चल रहा है, यूएस और ईरान के बीच में इस बात को लेकर तल्खी और भी ज्यादा बढ़ सकती है। हमारा अगला article Haldibari Chilahati rail link के बारे में है। इंडिया और बांग्लादेश के प्राइम मिनिस्टर्स ने आपस में मिलकर इस रेलवे लिंक को अभी इनॉग्रेट किया है। जो हल्दीबारी है वो इंडिया में है, ये मैप में देखिए वेस्ट बंगाल में आपको दिख रहा है, और जो चिलाहाटी है वो आपको बांग्लादेश में दिख रहा होगा।
ये कोलकाता से सिलीगुड़ी जो ब्रॉड गेज मेन रूट है उसी का हिस्सा है, उस रेल लिंक का हिस्सा है। ये ब्रॉड गेज जो होता है, इसमें जो गेज होता है ना, वो दो रेल की पटरियों के बीच की डिस्टेंस होती है। ब्रॉड गेज में ये जो डिस्टेंस होती है वो पांच फीट छह इंच की होती है। आप जो सामान्यतः रेल की पटरियां देखते हैं वो ब्रॉड गेज में ही होती हैं। ये रेल लिंक 1965 के पहले तक फंक्शनल था, लेकिन 1965 के वॉर में चूंकि बांग्लादेश तब पाकिस्तान का हिस्सा था, इसे बंद कर दिया गया था। अभी इसे वापस से शुरू किया गया है तो आसाम और वेस्ट बंगाल की जो कनेक्टिविटी है बांग्लादेश के साथ वो इसके जरिए बढ़ जाएगी। अब यहां पर देखिए, इसमें रीजनल ट्रेड को भी ग्रोथ मिलेगी, पोर्ट्स को इस रेल लिंक के माध्यम से हम कनेक्ट कर पाएंगे। ऐसा नहीं कि ये पहला रेल लिंक है इंडिया और बांग्लादेश के बीच में, इनफैक्ट ये पांचवा है। इसके पहले चार और भी हैं, चारों के नाम यहां पर मेंशन किए गए हैं। पेट्रापोल से बेनापोल, पहला नाम इंडिया में है और दूसरा बांग्लादेश में। गेडे से धरसाना, सिंहबाद से रोहानपुर, राधिकापुर से बिरोल। ये लोकेशंस हैं जिनको लिंक किया गया है रेल लिंक के थ्रू पहले भी। अगला आर्टिकल है that is related to Koilwar bridge. Koilwar bridge को अभी इनॉग्रेट किया गया है बिहार में सोन नदी के ऊपर। ये एक थ्री लेन ब्रिज है। आप इमेज में देखेंगे तो एक इनकम्प्लीट सा ब्रिज दिख रहा होगा, एक तरफ का हिस्सा बना हुआ है, दूसरा बन रहा है। एक्चुअली में ये सिक्स लेन है, थ्री लेन अभी तैयार हो गया है, थ्री लेन प्रिपेयर हो रहा है, उम्मीद है नेक्स्ट ईयर तक तैयार हो जाएगा। तो जितना बन गया था उतना ऑपरेशनल कर दिया गया। तो यहाँ पर देखिए, इसके पहले अभी जैसे अभी तो ये इनॉग्रेट हुआ, इसके पहले कैसे लोग क्रॉस करते थे सोन रिवर को यहाँ पे, तो एक टू लेन ब्रिज हुआ करता था जिस पर वो रेल कम रोड ब्रिज था। वो 138 साल पुराना था, मतलब अंग्रेजों के जमाने का वो ब्रिज था जो अभी तक काम कर रहा था। तो उसे अभी रिप्लेस किया गया है मॉडर्न नीड्स को देखते हुए। ये उत्तर प्रदेश को बिहार से कनेक्ट करेगा और बिहार की कुछ लोकेशंस को भी आपस में कनेक्टिविटी प्रोवाइड करवाएगा। अब पहले की अगर हम बात करें तो 1862 से लेकर 1900 के बीच में जो पहले वाला ब्रिज था टू लेन, वो लॉन्गेस्ट ब्रिज हुआ करता था इंडिया का। और उस समय का जो वायसराय था एल्गिन, लॉर्ड एल्गिन, उसने इसको इनॉग्रेट किया था। इसे अल्टरनेटिवली अब्दुल बारी ब्रिज के नाम से भी पुकारा जाता है। ठीक है, ये सोन रिवर का पाथवे है, यहाँ पर कोइलवार सिचुएटेड है जहां पर इस रिवर को, इस रिवर के ऊपर ये ब्रिज बनाया गया है। सोन रिवर के बारे में बात करें तो इसकी स्पेलिंग आप अल्टरनेटिवली SON भी लिख सकते हैं। ये गंगा नदी की एक मेजर ट्रिब्यूटरी है। मध्य प्रदेश में जो अमरकंटक की लोकेशन है वहां से ओरिजिनेट होती है। मध्य प्रदेश का मैप यहाँ पर नीचे है। ये स्पॉटेड एरिया अमरकंटक का है। ये जो अमरकंटक लोकेशन है एक पिलग्रिम टाउन है, हेरिटेज एरिया भी है। यहाँ पर आपको विंध्यन और सतपुड़ा रेंजेस मिलती हुई दिखेंगी। देखिए ये जो इनका मीटिंग पॉइंट आपको यहाँ पर दिख रहा है, यहीं पर आपको मिलेगा अमरकंटक। अमरकंटक जो है वो नर्मदा और जोहिला रिवर का स्टार्टिंग पॉइंट भी है। आर्टिकल है वो माउंट एवरेस्ट के मेजरमेंट के बारे में है।
अभी हाल ही में नेपाल और चाइना ने मिलकर माउंट एवरेस्ट की जो हाइट है उसका एक रिवाइज्ड मेजरमेंट अनाउंस किया, जिसमें उन्होंने माउंट एवरेस्ट की हाइट को 0.86 सेंटीमीटर ज्यादा बताया। जो प्रीवियस मेजरमेंट था माउंट एवरेस्ट का दैट वाज 8848 मीटर्स, और अब इसे उन्होंने बोला कि नहीं, ये हाइट 86 मीटर बढ़ गई है। बढ़ने के कारण बताए जाते हैं, जब नेपाल में अर्थक्वेक आया था उसके बाद बताया गया था कुछ टेक्टोनिक मूवमेंट की वजह से जो माउंट एवरेस्ट की हाइट है वो बढ़ गई है। माउंट एवरेस्ट को सागरमाथा कहा जाता है नेपाल में और माउंट कोमोलांगमा चाइना में कहा जाता है। ये जो माउंटेन है ये आपको नेपाल और तिब्बत के बॉर्डर पे मिलेगा। इट मीन्स कि इसे नेपाल की तरफ से भी और चाइना की तरफ से, दोनों ही तरफ से एक्सेस किया जा सकता है, पार्टिकुलरली तिब्बत की तरफ से। अब यहाँ पर ये जो इंग्लिश नेम है माउंट एवरेस्ट इसलिए कहा जाता है क्योंकि सर जॉर्ज एवरेस्ट जिनका नाम था, ये कॉलोनियल एरा के एक ज्योग्राफर थे। मिड नाइनटीन सेंचुरी में जब सर्वे किया जा रहा था इस पूरे माउंट एवरेस्ट को, तो उस दौरान वो सर्वेयर जनरल ऑफ इंडिया हुआ करते थे, तो उन्हीं के नाम से इसका नाम माउंट एवरेस्ट रख दिया गया। जो नई हाइट है अब वो 8848.86 मीटर बताई जा रही है, जो कि इसकी काफी लंबे समय से जो हाइट बताई गई थी दैट वाज 8848 मीटर, उसे रिप्लेस कर देगी। ये जो मेजरमेंट लास्ट टाइम किया गया था जिसके बेसिस पे दुनिया माउंट एवरेस्ट की हाइट जानती थी, उसे सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा 1954 में किया गया था। देखिए, सबसे पहले माउंट एवरेस्ट को फतेह किया गया था इंडियन नेपालीज तेंजिंग नॉर्जे के द्वारा और न्यूजीलैंड के जो एक पर्वतारोही थे एडमंड हिलेरी, उनके द्वारा। जो हाइट है इसे रिवाइज करने का कारण तो एक यही है कि 2015 में नेपाल अर्थक्वेक के बाद संभावना थी कि टेक्टोनिक मूवमेंट की वजह से हाइट चेंज हुई है, और मेजरमेंट इस आधार पर भी डिपेंड करता है कि आखिर उसे मेजर किसने किया था। तो जो इसके पहले मेजरमेंट था दैट वाज क्वाइट एक्यूरेट। जो फर्स्ट सर्वे एवरेस्ट का हुआ था दैट वाज इन 1847, 1847, काफी पहले, 1947 नहीं उसके भी 100 साल पहले, जब एंड्रयू वॉग एक टीम को लीड कर रहे थे, वो सर्वेयर जनरल ऑफ इंडिया थे। उन्होंने ट्रिग्नोमेट्रिक कैलकुलेशन का इस्तेमाल करके माउंट एवरेस्ट की हाइट को कैलकुलेट करने का प्रयास किया था। उसे great trigonometric survey of India भी कहा जाता है। उस समय जब इसका नाम माउंट एवरेस्ट नहीं पड़ा था तब माउंट एवरेस्ट को पीक 15 कहा जाता था, और उस समय जो सबसे हाईएस्ट माउंटेन माना जाता था दैट वाज माउंट कंचनजंगा, जिसकी जो हाइट है वो 8582 मीटर्स है। वास्तव में ये वर्तमान में दुनिया की थर्ड हाईएस्ट ये माउंटेन है, ये थर्ड हाईएस्ट माउंट है, उसे उस समय सबसे हाईएस्ट माना जाता था। सेकंड देखिए माउंट केटू है जिसकी हाइट 8611 मीटर्स है, और सेकंड हाईएस्ट जो है ये सेकंड हाईएस्ट की हम बात कर रहे हैं माउंट के टू की। थर्ड हाईएस्ट जो है वो यहाँ पर कंचनजंगा है। इसे पहले सबसे ऊंचा मानते थे, जब तक पीक 15 के बारे में ये फाइनल नहीं हो गया कि ये माउंट एवरेस्ट है, ये सबसे ऊंचा है, ठीक है, तब तक माउंट एवरेस्ट को पीक 15 ही कहा जाता था।
प्रीट्स आइलैंड के बारे में है। हाल ही में एक्सपर्ट्स का ये कहना है कि चाइना प्रीट्स आइलैंड के ऊपर हमला कर सकता है। प्रीट्स आइलैंड, जिसे दोंगशा आइलैंड भी कहा जाता है, साउथ चाइना सी में है। राइट now ये ताइवान के जुरिस्डिक्शन में आता है, लेकिन चाइना की निगाह काफी लंबे समय से इस पर लगी हुई है और वो इस पर हमला करके कब्जा भी कर सकता है। और अगर वो इसके ऊपर कब्जा करता है, चूंकि ये साउथ चाइना सी के नदर्न पार्ट में है, तो साउथ चाइना सी में यूएसए के या किसी और भी देश के शिप्स वगैरह आ रहे हैं, एयरक्राफ्ट आ रहे हैं, तो वो उसे अच्छे से मॉनिटर कर सकता है। तो ये तो चाइना के तो हित में होगा, लेकिन जो ग्लोबल मैकेनिज्म है डेफिनेटली उसमें इससे लोगों को आपत्ति हो सकती है, कंट्रीज को आपत्ति हो सकती है।
जो हमारा अगला आर्टिकल है वो वेस्टर्न सहारा डिस्प्यूट के बारे में है। मोरक्को अभी इस बात पर राजी हो गया है और इसके बाद ये फोर्थ अरब नेशन बन जाएगा जो इसराइल के साथ अपने रिलेशंस को नॉर्मल करेगा। अरब कंट्रीज इसराइल को लेकर काफी राइवल रहती हैं, लेकिन एक एक करके यूएसए के असिस्टेंस से अब ये देश इसराइल के साथ अपने रिलेशंस को सामान्य कर रहे हैं। लेकिन ऐसा क्यों कर रहा है मोरक्को? क्योंकि यूएसए ने मोरक्को को एक बहुत बड़ी रियायत दे दी है और ये कहा गया है यूएसए की तरफ से कि जो वेस्टर्न सहारा की टेरिटरी है, जो काफी लंबे समय से डिस्प्यूटेड है वेस्टर्न सहारा और मोरक्को के बीच में, उस पर यूएसए अब मोरक्को के क्लेम को एक्सेप्ट कर लेगा। बदले में मोरक्को इसराइल के साथ अपने संबंधों को सामान्य करेगा। मैप में लोकेशन देखेंगे तब समझ में आएगा। यह है पूरा अफ्रीका। अफ्रीका का ये जो सहारा का रीजन है, इसके वेस्ट में ये कंट्री है वेस्टर्न सहारा, और इसके नॉर्थ में यहां पर आपको मिलेगा मोरक्को। मोरक्को वेस्टर्न सहारा के एक बहुत बड़े हिस्से को क्लेम करता है। इनफैक्ट राइट now वो उसे एडमिनिस्टर भी करता है। यहां पर देखिए जो बाउंड्री दिखाई गई है that is of Morocco, ठीक है, ये बाउंड्री मोरक्को की है जो डॉटेड है, इसके ऊपर मोरक्को है, और ये जो नीचे का एरिया है जो सेम कलर में है उसे मोरक्को एडमिनिस्टर करता है। और ये जो थोड़ा सा कंपेरेटिवली डार्क कलर है, ये एरिया जो है वो वेस्टर्न सहारा का है जो ओरिजिनली वो रूल करते हैं, और कई सारे रिफ्यूजीज अल्जीरिया में हैं। साइड में अगर आप पूर्व में देखेंगे वेस्टर्न सहारा के, तो ये कंट्री है मॉरिटानिया, और मोरक्को के पूर्व में या ईस्ट में आपको अल्जीरिया मिलेगा। तो लोकेशंस आपने मैप में देखी। अब देखिए पूरा मामला ये है कि कहानी स्टार्ट होती है बहुत पहले। यहां पर ये जो मोरक्को का एरिया है इस पर पहले फ्रांस का रूल हुआ करता था, और जो वेस्टर्न सहारा का ये पूरा एरिया है यहां पर रूल हुआ करता था स्पेन का। ये रीजन इसलिए भी इंपॉर्टेंट है जिसको मोरक्को क्लेम कर रहा है because इस एरिया में फॉस्फेट बहुत बड़ी मात्रा में पाया जाता है। दुनिया का सबसे ज्यादा फॉस्फेट यहीं पर पाया जाता है, जिसका इस्तेमाल सिंथेटिक फर्टिलाइजर्स को बनाने में किया जाता है। फिश रिसोर्स भी यहाँ काफी ज्यादा हैं और यहाँ पर ऑयल भी बड़ी मात्रा में मिलता है, इस वजह से मोरक्को की निगाह वेस्टर्न सहारा की लोकेशन पर बनी रहती है। विवाद का कारण क्या है ये समझिए। टाइमलाइन में जाएंगे, जैसा कि मैंने आपको बताया कि 1884 में जो ये पूरा रीजन है वेस्टर्न सहारा का, ये स्पेन के कंट्रोल में आ गया था। मतलब ये रीजन स्पेन के कंट्रोल में था और मोरक्को का जो रीजन है वो फ्रांस के कंट्रोल में था। जो ये रीजन स्पेन के कंट्रोल में था वो उसे स्पेनिश सहारा कहा करते थे। इस रीजन को वो स्पेनिश सहारा बोलते थे क्योंकि स्पेन के अंडर में था। 1956 में मोरक्को फ्रांस से आजाद हो गया। इंफॉर्मेशन यहां पर लिखी है लेकिन मैप में देखते हैं ज्यादा अच्छी तरीके से समझ में आएगा। ये स्पेन के पास है, मोरक्को जो है वो फ्रांस के अंडर में था जिसे 1956 में इन्होंने आजाद कर दिया। उसके एक साल बाद 1957 में मोरक्को ने यह कहा कि वेस्टर्न सहारा का जो पूरा एरिया है वो उनका है, लेकिन चूंकि उस समय वो स्पेन के रूल में था तो वो कुछ कर नहीं सकते थे। कुछ समय के बाद जब यूएन ने ये कहा कि पूरे दुनिया के जो देश हैं उनको डीकोलोनाइज किया जाए, कॉलोनी नहीं रहेगी, तो 1975 में 1975 में स्पेन भी वेस्टर्न सहारा से चला जाता है। लेकिन जब स्पेन जाने लगता है तो वो गड़बड़ी करके जाता है। वो कहता यह है कि जो 2/3 ऊपर का हिस्सा है वो मोरक्को का होगा और जो बाकी 1/3 नीचे का हिस्सा है वो मॉरिटानिया का होगा। लेकिन यहाँ के जो लोकल्स थे उन्होंने इसका विरोध करना शुरू किया और उन्होंने एक लोकल गवर्नमेंट जाके अल्जीरिया में बना ली, क्योंकि अल्जीरिया जो वेस्टर्न सहारा के लोग हैं उनको सपोर्ट कर रहा था। लेकिन वेस्टर्न सहारा का ये जो वेस्ट का पार्ट है इसे मोरक्को ने एडमिनिस्टर करना स्टार्ट कर दिया। अब देखिए मोरक्को जो है वो 80% वेस्टर्न सहारा की लोकेशन को, उसके फॉस्फेट रिजर्व को आज भी एडमिनिस्टर कर रहा है, लेकिन कंट्रोवर्सी फिर भी बनी रहती है। अभी यूएसए ने कहा कि हम आपके इस क्लेम को एग्री करते हैं, आप इसराइल के साथ अपने रिलेशंस को सही कर लीजिए। वो स्ट्रेंज तो है बट सरप्राइजिंग नहीं है।
अगला आर्टिकल है शहतूत डैम के बारे में। ये जो शहतूत डैम है ये आप लोकेशन देख लीजिए, अफगानिस्तान में बनाया जा रहा है। अफगानिस्तान में जो काबुल नदी की ट्रिब्यूटरी है उसके ऊपर बनाया जा रहा है। तो ये चीज़ तो हो गई इन्फॉर्मेशन कि काबुल नदी के ऊपर ये बनाया जा रहा है, काबुल नदी की एक जो ट्रिब्यूटरी है उसके ऊपर बनाया जा रहा है। ये डैम की पिक्चर आप देख लीजिए, यहाँ पर लिखा भी है अफगान इंडिया, ये जो दोस्ती का एक स्मारक बना के तैयार कर दिया है। सवाल यह है सीधा सीधा कि डैम क्यों बनाया जाता है? तो डैम बनाया जाएगा जिससे काबुल जो शहर है उसको पीने का पानी मिल पाए, इरिगेशन के लिए और तमाम चीज़ों के लिए भी जो भी ज़रूरत है रोज़मर्रा की वो पूरी हो पाएगी इस डैम को बनाने से। तो ये था आपका शहतूत डैम जो अफगानिस्तान में इंडिया बना रहा है, इसीलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है करंट अफेयर के पॉइंट ऑफ व्यू से।
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.